मोदी की मोदी सरकार मुर्दाबाद, मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। खटारा सरकार मुर्दाबाद, मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। महंगाई सरकार मुर्दाबाद, मुर्दाबाद, मुर्दाबाद।
सिंघु बॉर्डर पर तीन कृषि कानूनों के विरोध में किसानों का आंदोलन लगातार जारी है और पिछले 25 दिनों से देश भर का अन्नदाता बॉर्डर पर डटा हुआ है। आए दिन आंदोलन को और मजबूत बनाने के लिए किसानों का दिल्ली कूच भी जारी है। इसी के चलते आज भी Gohana से किसानों का एक जत्था सिंघु बॉर्डर की तरफ रवाना हो गया है। दल बल के साथ किसानों का काफिला रवाना हुआ। किसान अपने ट्रैक्टर ट्रॉलियों में खाने पीने का राशन के साथ साथ आग जलाने के लिए लकड़ियां और उपले भी अपने साथ ले जाते दिखाई दे रहे हैं। किसानों ने सरकार को चेताते हुए कहा कि किसान नेताओं से बातचीत कर जल्द कोई समाधान निकाले, नहीं तो ये आंदोलन और तेज हो जाएगा।
ये जो भारतीय जनता पार्टी की सरकार किसानों के प्रति जो तीन काले कानून लेकर के आई है, उसके विरोध में हमारे बिचपड़ी गांव से, मिर्जापुर खेड़ी गांव से और दूसरे गांव से पूरे इस जत्थे को दलबल के साथ आप देख रहे हैं, गोसे, लकड़ियाँ, भाई सब्जियां, आटा, चावल, तमाम एक चीज़ें लेकर के हम वहाँ धरने पर जा रहे हैं। और कल हमने जो हमारे 29 किसान साथी शहीद हो गए, हर गांव में, हर जिला हेडक्वार्टर पे, तहसील पे हमने श्रद्धांजलि सभा आयोजित की थी और आज हम पूरे दल बल के साथ उस आंदोलन में पहुंच रहे हैं। और जब तक कि ये सरकार उन काले कानूनों को वापस नहीं लेती, तब तक ये आंदोलन जारी रहेगा।
ये लगातार आंदोलन, किसान आंदोलन चल रहा है। इसके बारे में जो अध्यादेश जारी करे हैं, इसके खिलाफ सभी किसान भाई, कोई भी जाति से संबंध है, वो सभी हमारा साथ दे रहे हैं। हम भी पूरा साथ दे रहे हैं और आगे भी हम साथ देंगे जब तक हमारी मांगे पूरी ना हो सकेंगी।
जो हमारे किसान साथी बॉर्डर पर 26-27 दिन से बैठे हैं, हम उनके समर्थन में उनके सहायता के लिए लकड़ी, गोसे, कपड़े, घी, दाल, चीनी ये सब लेके जा रहे हैं। जब तक सरकार इन तीनों काले कानूनों को वापस नहीं ले लेती, तब तक हम किसान भाइयों के समर्थन में है और धरना जारी रहेगा।
किसानों की माने तो कृषि कानूनों के विरोध में किसानों के साथ देश की 11 बड़ी ट्रेड यूनियन भी साथ हैं और आज Gohana के बिचपड़ी, खेड़ी सहित कई गांव के किसान दिल्ली बॉर्डर पर जा रहे हैं। वो अपने साथ कई महीनों का खाने पीने का राशन व आग जलाने के लिए लकड़ी भी ले जा रहे हैं ताकि किसी प्रकार की कोई समस्या न हो। बस हमारी सरकार से सिर्फ और सिर्फ एक ही मांग है कि तुरंत इन काले कानूनों को वापस लिया जाए। Gohana से सुनील जिंदल, पंजाब केसरी टीवी।
मोदी की मोदी सरकार मुर्दाबाद, मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। खटारा सरकार मुर्दाबाद, मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। महंगाई सरकार मुर्दाबाद, मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। बीजेपी के लगे बग्गे।